जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, जन्माष्टमी पर बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है। साथ ही दोस्तों, अगर जन्माष्टमी के दिन आप अपनी राशि के अनुसार उपाय करते हैं, जो हमने उपाय बताए हैं उनको तो आप अवश्य करें, परंतु अपनी राशि के अनुसार भी अगर आप उपाय करते हैं तो शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होगी, भगवान कृष्ण की विशेष कृपा आप पर बनेगी। दोस्तों, जन्माष्टमी के पर्व पर देखिए भगवान कृष्ण की विशेष पूजा और उपासना की जाती है। मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने से सभी प्रकार के दुखों से मुक्ति मिलती है और जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। और इस दिन अगर आप राशि के अनुसार उपाय करेंगे तो विशेष कृपा आप पर बनेगी और आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने B S sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, मेष राशि, मेष राशि के जातक देखिए जन्माष्टमी के पर्व पर मेष राशि वाले भगवान कृष्ण को दूध और बादाम का भोग लगाएं, इससे जीवन में आने वाली बाधाओं से मुक्ति मिलेगी। वृष राशि, वृष राशि के जातक जन्माष्टमी पर भगवान कृष्ण को मिश्री का भोग लगाने की परंपरा है और भगवान श्री कृष्ण को देखिए मिश्री प्रिय भी है। इस दिन वृष राशि वाले मिश्री के साथ पंजरी का भोग लगाएं तो श्रेष्ठ लाभ देखने को मिलेगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातक जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए श्री गोपाल सहस्त्रनाम का पाठ करें, आपके लिए श्रेष्ठ लाभदायक रहेगा। कर्क राशि, कर्क राशि के जातक सफेद रंग के पुष्प और सफेद रंग की मिठाई का भोग लगाएं और साथ ही राधा अष्टक का पाठ करें। ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा बनी रहती है। सिंह राशि, सूर्य को देखे सभी ग्रहों का अधिपति माना गया है और जन्माष्टमी पर आपके लिए विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना अति उत्तम रहेगा, शेष लाभदायक रहेगा। कन्या राशि, कन्या राशि के जातक ओम देवकी नंदनाय नमः, ओम देवकी नंदनाय नमः नाम के मंत्र का एक माला का जाप करें, शेष लाभ देखने को मिलेगा। तुला राशि, तुला राशि के जातक तुलसी और दही का भोग लगाएं तथा ओम लीलाधाराय नमः, ओम लीलाधाराय नमः इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें तो आपको श्रेष्ठ लाभ देखने को मिलेगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातक जीवन में अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण को शहद का भोग अवश्य लगाएं, इससे आपको और अधिक लाभ मिलेगा। धनु राशि, धनु राशि के जातक ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें, इससे आपको अधिक लाभ मिलेगा। मकर राशि, मकर राशि के जातक जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण को 108 नामों का जाप करें और पुष्प और मिष्ठान अर्पित करें तो आपको श्रेष्ठ लाभ मिलेगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातक भगवान को पीले पुष्प अर्पित करें और ओम नमो कृष्ण वल्लभाय नमः, ओम नमो कृष्ण वल्लभाय नमः का मंत्र का अधिक से अधिक जाप करें। मीन राशि, मीन राशि के जातक भगवान श्री कृष्ण को अभिषेक अवश्य करें और इस मंत्र का जाप करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का अधिक से अधिक जाप करें तो आपको श्रेष्ठ लाभ देखने को मिलेगा। दोस्तों, ये बारह राशियों को हमने बारह उपाय बताए हैं। अगर जन्माष्टमी के दिन आप इनको करते हैं तो निश्चित ही आप पर भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा अवश्य बनेगी और आपकी जो भी मनोकामना है शीघ्र ही पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।